बात करेंगे शिबा इनु के बारे में। जुलाई मंथ स्टार्ट हो चुका है और क्या अब शिबा इनु का कुछ होगा या नहीं होगा, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है शिबा इनु को लेके और आज शिबा इनु की बात करेंगे और क्या अपडेट्स आ रही हैं शिबा इनु को लेके, क्या मार्केट के अंदर चल रहा है। पहले बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट की। बिटकॉइन की जहां तक बात करते हैं तो इकतीस हजार के जो लेवल है बिटकॉइन ने काफ़ी टाइम मेंटेन रखे। अभी जो है तीस हज़ार नौ सौ के करीब जो है लेवल चल रहा है, कभी तीस हज़ार नौ सौ कभी इकतीस हज़ार, इसी रेंज में जो है बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है। लेकिन कल की जो क्लोजिंग हमको मिली है वो इकतीस हज़ार के ऊपर मिली है। जी हाँ, थर्टी फर्स्ट जो थर्टी वन थाउजेंड डॉलर है उसके ऊपर क्लोजिंग दी है। और थोड़ा सा ड्रामा करने के बाद, ठीक है, मार्केट ड्रामा करता है, एक तरह से कंफ्यूज करता है, थोड़ा सा ड्रामा करने के बाद में भी एक बड़ा पंप आया जो सीधा बत्तीस हजार पे, बत्तीस हजार के पार ले जाए बिटकॉइन को। ठीक है, तो थर्टी टू थाउजेंड डॉलर का जो लेवल है वो जल्दी बिटकॉइन का हमको देखने को मार्केट में मिल सकता है। बाकी अपडेट हम अपने टेलीग्राम पे करेंगे। अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन जरूर कर लेना। अब क्या चल रहा है शिबा इनु का? शिबा इनु का कोई भी बड़ा चेंज नहीं है, कोई भी प्राइस में ज़्यादा गेन नहीं है, पाँच जीरो के साथ चल रहा है सेवन के लेवल पे। और तब से आप देखो काफ़ी टाइम से हमने देखा है एक जीरो ऐड कर रखी है शिबा इनु ने। अब जुलाई मंथ स्टार्ट हो चुका है, पिछले बारह महीने से, तेरह महीने की बात कर लूं, तेरह महीने से वनवास चल रहा है शिबा इनु का इन्हीं लेवल्स के ऊपर। कभी चार जीरो के साथ जाता है तो फिफ्टीन तक, एटीन तक का हाई लगा आता है, लेकिन लो आता है तो पाँच जीरो को ऐड कर लेता है। और ये चार पाँच जीरो के बीच में ही प्राइस अटक गया है। तो क्या हो रहा है, तेरह महीने हो चुके हैं और तेरह महीने के बाद अब जो है ये वनवास खत्म हो सकता है। क्यों? क्योंकि जो शिबा इनु के लेवल्स हैं, जुलाई मंथ कहीं ना कहीं थोड़ा सा फ्लक्चुएशन दिखा सकता है हमको, और आते आते अगस्त आते आते सितंबर अक्टूबर, अगले चार महीने हमने पहले भी डिस्कस किए थे कि बिटकॉइन का एक अलग लेवल देखने को मिलेगा चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार, और अगर वो लेवल देखने को मिलेंगे तो बहुत सारे कॉइन्स जो ऐसे डिप के अंदर हैं, जैसे शिबा इनु भी उसकी उन्हीं लिस्ट में आता है और शिबा इनु का पंप हमको देखने को मिल सकता है। जल्दी हम जो लेवल एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो 0.4 टाइम जीरो वन का लेवल है। एक जीरो शिबा इनु जल्दी किल कर सकता है, लेकिन 0.4 टाइम जीरो थ्री का और 4 का जो लेवल है वो शिबा इनु का हमको जल्दी देखने को मिल सकता है। अगर आप तीन चार महीने थोड़ा सा वेट कीजिए, एक बड़ा पंप एक ही महीना काफ़ी है शिबा इनु का। ठीक है, बस थोड़ा सा मार्केट का मोमेंटम चाहिए बिट शिबा इनु को। बिटकॉइन का एक नई वेव, एक बड़ी वेव आएगी तो डेफिनेटली शिबा इनु आपको पंप करता हुआ दिख सकता है।
और ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, आप अपनी रिसर्च जरूर कीजिएगा, मार्केट इज वेरी रिस्की, ठीक है। और क्या अपडेट्स आ रही हैं शिबा इनु की ये भी जान लेते हैं। पिछले कुछ दिनों से आप देख रहे हो शिबा इनु का बर्न रेट काफी अच्छा बढ़ रहा है, लेकिन वही बात है, वही नज़ारा है, कोई चेंज नहीं है। बर्न रेट का क्या करेगी कम्युनिटी, बर्न रेट से कुछ नहीं होता है, लेकिन जो अमाउंट होना चाहिए, जो टोकन बर्न हो रहे हैं वो बड़ा अमाउंट होना चाहिए, लेकिन वो बड़ा नहीं है। तो ऐसे बर्न रेट का भी कोई फायदा नहीं है शिबा इनु की कम्युनिटी के लिए। अगली अपडेट की बात करें तो 152 बिलियन जो है एक वेल ने यहाँ पे फिर से ऐड किए हैं अपने वॉलेट के अंदर शिबा इनु, 152 बिलियन। और एक ऐसे टाइम पे आप देखो जब नया मंथ स्टार्ट हुआ है, जुलाई मंथ स्टार्ट हुआ है, और जुलाई की स्टार्टिंग में 152 बिलियन अपने वॉलेट में ऐड कर लिए। और इस वेल के पास अब जो टोटल होल्डिंग्स है वो 5.9 ट्रिलियन शिबा इनु की होल्डिंग्स हैं। बहुत बड़ा नंबर है, तकरीबन तकरीबन 6 ट्रिलियन शिबा इनु अपने वॉलेट में ये वेल लेके बैठी है। इसके अलावा शिबा इनु के इकोसिस्टम के टोकन बॉन की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा पिछले कुछ दिनों से पंप हो रहा है, है ना। हम लीश की बात करते हैं तो इकोसिस्टम के टोकन्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो अपना टाइम टाइम पे फ्लक्चुएशन दिखा रहे हैं। और अब कहीं ना कहीं जो इकोसिस्टम का लीडर है, जिससे पूरा इकोसिस्टम है, जो शिबा इनु है, वो जल्दी आपको फ्लक्चुएशन दिखा सकता है। नेक्स्ट 4 मंथ्स के अंदर एक बड़ा पंप हम देख पाएंगे शिबा इनु का, और फ्लक्चुएशन दिख सकते हैं, ठीक है। और अगर आप शिबा इनु में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। अगर कर लिया तो होल्ड कीजिए 4 महीने के लिए, शॉर्ट टर्म का टाइम है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए भी करना चाहते हैं, बुल रन तक करना चाहते हैं तो और भी बढ़िया रिटर्न शिबा इनु से मिल सकता है। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो अच्छा लगा है लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। नीचे टेलीग्राम Twitter के लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।